नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost की खास पेशकश स्पोर्ट्स पोस्ट। श्रेयस अय्यर के लिए पिछला कुछ समय बहुत अच्छा नहीं रहा। पहले इंग्लैंड के खिलाफ उनके बल्ला खाम, उनका बल्ला खामोश था, जिसकी वजह से उनको इंग्लैंड की टीम से ड्रॉप कर दिया गया। एक खबर तो ये थी। उसके बाद बीसीसीआई भारतीय मैनेजमेंट ने उनको बोला भैया आप जाके डोमेस्टिक क्रिकेट खेलिए, पर वो कहते हैं भैया हमारे पीठ में दर्द होता है, तीस बॉल खेलता हूं, वो डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेल लेते। और फिर कहने के बावजूद भी नहीं किया। बीसीसीआई ने बहुत बड़ा कदम उठाया था। जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट होती है उससे श्रेयस अय्यर और ईशान किशन को बकायदा नोट लिखकर बताया गया कि आपको इसके लिए कंसिडर भी नहीं किया गया। और एक ये बहुत कड़ा संदेश था उन खिलाड़ियों के लिए जो डोमेस्टिक क्रिकेट को प्रायोरिटी नहीं देते थे। और तभी से इनके बारे में बड़ी सारी बातें हो रही थी और डोमेस्टिक क्रिकेट, फिर उसके बाद ये बड़े एक्शन के बाद डोमेस्टिक क्रिकेट इन्होंने खेलना शुरू किया और उसमें वो फ्लॉप रहे थे। उसके बाद लगा कि ये आप ना इंडियन टीम में खेल पा रहे हो, डोमेस्टिक में आपके रन बन रहे, आप करोगे क्या। और अब बड़ी खबर यह है कि डोमेस्टिक क्रिकेट का फाइनल महाराष्ट्र और विदर्भ के बीच खेला जा रहा है। वहां पर श्रेयस अय्यर का बल्ला गरजा है और ना सिर्फ गरजा है बल्कि फाइनल मुकाबले में विदर्भ के खिलाफ सेकेंड इनिंग में अर्धशतकीय पारी खेली है और अपनी टीम महाराष्ट्र को चैंपियन बनाने में एक अहम योगदान पारी खेलते हुए नजर आ रहे हैं। और एक अच्छी पारी यहां पर श्रेयस अय्यर के बल्ले से देखने को मिली है, क्योंकि आईपीएल के बस शुरू ही होने वाला और डोमेस्टिक क्रिकेट का जो ये रणजी चल रहा है, इसका आखिरी मुकाबला, फाइनल का मुकाबला खेला जा रहा है। और इस मैच में एक बड़े मुकाबले में एक बड़ा खिलाड़ी एक बेइज्जती होकर यहां पर आया था। इसकी जो कहते हैं ना स्टेक दांव पर लगी थी, क्योंकि श्रेयस अय्यर एक समय पे तीनों फॉर्मेट में आपके खिलाड़ी थे, वर्ल्ड कप में हाईएस्ट रन गेटर थे, उनको इस तरीके से ड्रॉप करना और सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट से बाहर करना, यह अपने आप में एक बड़ा मैसेज और एक डिमीनिंग था इस खिलाड़ी के लिए। और अब जाकर फाइनल मुकाबले में अपनी महाराष्ट्र टीम को चैंपियन बनाने के लिए इस खिलाड़ी ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी है। और आईपीएल से पहले, यानी कि आपको पता है कि आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स के कप्तान हैं और पैट कमिंस जैसे खिलाड़ी और ये मिचेल स्टार्क, माफ करिए मिचेल स्टार्क इस टीम का बहुत बड़ा हिस्सा होने वाला, क्योंकि ये हाईएस्ट इनके ऊपर बिड लगाई गई थी और यहां से अब इस टीम की कप्तानी करेंगे। उससे पहले एक कॉन्फिडेंस बूस्टर इस खिलाड़ी के लिए साबित हो सकता है रणजी के फाइनल में अर्धशतकीय पारी। और उस उन आलोचकों को भी एक तरीके से जवाब है जो इस खिलाड़ी की काबिलियत पर सवाल उठा रहे थे। और अब देखना होगा क्योंकि अभी तक जो डोमेस्टिक क्रिकेट का फाइनल यानी कि रणजी रणजी का फाइनल चल रहा है उसमें विदर्भ से कई आगे पहुंच चुका है यहां पर जो मुंबई की टीम है। और हो सकता है कि इस बार भी मुंबई की टीम आपको रणजी फाइनल की ट्रॉफी उठाते हुए देखी जा सकती है और इसमें श्रेयस अय्यर का बहुत बड़ा योगदान है। और इसी के अलावा यहां पर अजिंक्य रहाणे ने भी इसी टीम की तरफ से एक अच्छी पारी खेली। वो बात अलग है इनके कोई शतक की यानी कि शतकी पारी नहीं आई है अजिंक्य रहाणे की, पर उन्होंने एज अ कैप्टन अच्छा परफॉर्म किया है। तो ये थी हमारी रिपोर्ट। अगर आपको रिपोर्ट पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और देखते रहिए NewsroomPost.